Hello students, welcome to chemical science. और बच्चों आज की इस क्लास में हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं आपकी Physical Chemistry की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यूनिट जो कि रहने वाली है आपकी Chemical Kinetics. ठीक है, तो Physical Chemistry का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये। काफी क्वेश्चंस आपको यहाँ से मिलेंगे और सबसे अच्छी बात है कि काफी इजी है। ठीक है, और अगर यहाँ से क्वेश्चन आता है तो आप डेफिनेटली कर पाएंगे। तो आप लोग कॉपी और पेन लेके बैठे हैं साथ पे, तभी आपके प्रॉपर नोट्स बन पाएंगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं बच्चों हम लोग Chemical Kinetics. ठीक है, Chemical Kinetics तो यहाँ पर दिख रहा है ना, विजिबल है प्रॉपर। ठीक है, चलिए तो Chemical Kinetics का क्या मतलब हुआ, पहले तो आप नाम को थोड़ा सा क्लियर कर लेंगे। वैसे आप पहले भी उसको पढ़ चुके हैं, कोई नई चीज नहीं है आपके लिए, है ना। Rate of reaction, order of reaction, molecularity, first order, second order, जो मैं नाम बोल रहा हूँ, जो वर्ड्स बोल रहा हूँ, तो आपको शायद थोड़ा बहुत चीजें रिमाइंड हो रही होंगी क्योंकि आपने इसको ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पढ़ लिया है पहले। बट हम फिर भी स्टार्टिंग से पढ़ेंगे, हम जीरो से स्टार्ट करेंगे। ठीक है, और अगर आपने वहां पढ़ा है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पढ़ा है बाई चांस तो भी आपको कोई दिक्कत होने वाली नहीं है क्योंकि मैं बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करूंगा। ओके, देखिए <clears throat> तो फर्स्ट Chemical Kinetics. केमिकल का मतलब यहां पर है केमिकल रिएक्शन से। ठीक है, केमिकल रिएक्शन, ठीक है, किस कोई भी केमिकल रिएक्शन हो सकती है। और काइनेटिक्स का मतलब बच्चों हमारा होता है किससे, रेट से। रेट मतलब समझ रहे हो ना, रेट कह लीजिए, स्पीड कह लीजिए, या फिर आप इसको वेलोसिटी कह लीजिए। ठीक है, इनसे इसका मतलब है। तो कहने का मतलब यह है फाइनली कि किसी केमिकल रिएक्शन के रेट को या उसकी स्पीड को, उसकी वेलोसिटी को हम लोग इस चैप्टर में डिस्कस करने वाले हैं। क्या मतलब हुआ, let us suppose हमारे पास एक केमिकल रिएक्शन है A plus B gives C plus D। ठीक है, हम देख रहे हैं कि हमारे पास जो रिएक्टेंट है वो ए और बी है और वो कहां कन्वर्ट हो रहे हैं, सी और डी में, मतलब प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहे हैं। तो मैं क्या देखूंगा, इस अब मैं इस रिएक्शन की स्पीड के बारे में पढ़ूंगा। इस चैप्टर में हम लोग क्या पढ़ेंगे, कितनी स्पीड से ये रिएक्टेंट जो है प्रोडक्ट में कन्वर्ट होता है, है ना, इसका स्पीड कन्वर्ट होने का जो रेट है वो क्या है, ऐसे भी आप बोल सकते हो। तो सारी चीजें एक ही हैं, मतलब ओवरऑल मैं पढ़ने वाला हूं इसकी स्पीड को, इसके टाइम होने को, कब ये रिएक्शन कंप्लीट होगी, कब 50% होगी। तो इसके हिसाब से हम बहुत सारी चीजों को डील करने वाले हैं किसी रिएक्शन के बारे में। तो बेसिकली मैंने आपको बता दिया क्या पढ़ना है हमें, किसी रिएक्शन के रेट मतलब उसकी स्पीड को स्टडी करना है। चलिए, तो क्लियर हुआ, नाम क्लियर हुआ ना आपको यूनिट का। तो चलिए अब हम इसमें कुछ क्या-क्या चीजें हैं देखिए। तो सबसे पहले तो Physical Chemistry में जो काइनेटिक्स है आपकी यूनिट है, इसमें क्या पढ़ना है हमें, छोटी सी चाहो तो आप इसकी एक लाइन की डेफिनेशन समझ सकते हो दा। ठीक है, तो जैसे लिख दूं या मैं आपको आ जाएगा समझ में, the branch of physical chemistry लिखिए आप लोग भी, The branch of physical chemistry which deals with the which deals with the rate of reaction, rate of reaction, सही है। Physical Chemistry की वो ब्रांच जिसमें हम क्या डील करते हैं, किसी रिएक्शन के रेट को डील करते हैं, ठीक है, with the rate of reaction, और is called Chemical Kinetics, ऐसा भी लिख सकते हो, is called, is called Chemical Kinetics, ठीक है। तो आप इसको ऐसे नोट भी करते रहेंगे, आपको विजिबल है ना प्रॉपर, ठीक है। चलिए, तो क्या देखा आपने, the branch of physical chemistry which deals with the rate of reaction, rate of chemical reaction भी लिख सकते हैं, is called Chemical Kinetics, ठीक है। समझ में आया? चलिए अब बेसिकली आप देखिए, पहले हम इसमें क्या क्या चीजें पढ़ने वाले हैं। जैसे सबसे पहले हम बच्चों इसमें पढ़ेंगे rate of reaction के बारे में, rate of reaction, ठीक है, किसी भी रिएक्शन के रेट को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। और उसके लिए हमें क्या पढ़ना पड़ेगा, रेट लॉ, तो एंड रेट लॉ, ठीक है। तो rate of reaction पढ़ेंगे और हम क्या पढ़ेंगे, उसका रेट लॉ पढ़ेंगे, ठीक है। दूसरा हम पढ़ेंगे बच्चों factors influencing of the rate of reaction, या फैक्टर्स अफेक्टिंग भी लिख सकते हो, factors affecting, factors affecting the rate of reaction, rate of reaction क्या फैक्टर हो सकते हैं वो? अ, जैसे हो सकता है कंसंट्रेशन, ठीक है। कंसंट्रेशन अगर मैं चेंज करूं तो क्या rate of reaction चेंज होगा, ये हो सकता है। और हो सकता है बच्चों क्या टेम्परेचर, ठीक है। और क्या हो सकता है बच्चों बताओ, प्रेशर, ठीक है। और क्या हो सकता है, कैटलिस्ट, भाई कैटलिस्ट का भी कुछ ना कुछ असर पड़ता होगा, है ना, तो आप इसको भी देख सकते हो, एक्सेट्रा कर लीजिए, ठीक है। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जिस पे हम देखेंगे कि इनका कैसे चेंज करते हैं, कैसे rate of reaction को अफेक्ट करते हैं। It is clear. Third part हम फिर इसके जब ये सब कवर कर लेंगे, इसमें भी ये बच्चों दिखने का आपको छोटा जरूर लग रहा है लेकिन ये बहुत बड़ा है ये, ठीक है, ये टॉपिक बहुत बड़ा है। इसमें आपको अभी इवन टेम्परेचर पे तो आपको पूरा अलग से छोटा यूनिट टाइप का ही पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो काफी कुछ है पढ़ने के लिए, टेंशन वाली बात नहीं है, सब हम धीरे धीरे पढ़ेंगे, ठीक है। और इसके अलावा फिर हमारा आता है बच्चों मैकेनिज्म, मैकेनिज्म ऑफ रिएक्शन, ठीक है। मैकेनिज्म का मतलब जो थोड़ा आप डिटेल में समझेंगे कि कैसे कैसे रिएक्शन हो रही हैं, कैसे कैसे कोलिजन्स हो रहे हैं, है ना। तो उसमें rate of reaction कैसे डिपेंड करता है, है ना। तो कई चीजें हैं इसमें, इसको भी हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। क्लियर है? चलिए, तो मैं साइड हो जा रहा हूं ताकि आप इसको नोट भी कर सके, और अब मैं इसको हटा रहा हूं, वैसे आगे चलते हैं बच्चों। अब I hope so कि आपने नोट कर लिया होगा ना। ओके, इसको भी हटा देते हैं। देखिए अब बच्चों, सबसे पहले मैं आपको एक बात बताता हूं, ठीक है। हमें जब Chemical kinetics पढ़ना है, रिएक्शंस को पढ़ना है, तो क्वेश्चन दिमाग में यह आएगा, क्या हमें सारे सभी टाइप की रिएक्शंस के लिए पढ़ना है? तो ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है। तो हमने Chemical kinetics के हिसाब से या पढ़ने के हिसाब से, अपने स्टडी के हिसाब से रिएक्शंस को जो है तीन पार्ट में हमने मेनली डिवाइड कर लिया है, ठीक है। अब वो कौन-कौन से हैं मैं आपको बताता हूं। देखिए, तो तीन पार्ट हैं रिएक्शंस के। टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन, किस, अच्छा Chemical रिएक्शन के टाइप नहीं पढ़ना है हमें, अपने टॉपिक के हिसाब से हमने इसको क्लासिफाई किया है, ठीक है। तो basically types of chemical reaction में टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन, ठीक है, और किसके हिसाब से reaction, types of chemical reaction based on, ऐसा लिख लेते हैं, बेस्ड ऑन काइनेटिक्स लिख लीजिए या फिर rate of reaction कर लीजिए, इसके बेस में हम देख रहे हैं, ठीक है। तो कैसे कैसे हम इसको कर पाएंगे, क्लियर है। देखिए, तो types of chemical reaction based on R O R, rate of reaction. तो इसके लिए हमने बेसिकली इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है बच्चों, ठीक है। कितने पार्ट में? तीन पार्ट में। पहला पार्ट जो है बच्चों हमारा, उसे हम बोलते हैं क्या, फास्ट रिएक्शन कह सकते हो, इंस्टेंटेनियस रिएक्शन कहते हो, वेरी फास्ट रिएक्शन कह सकते हो, है ना, very fast reaction, very fast reaction बहुत ही स्पीड से हो जाती है। दूसरी होती है बच्चों very slow reaction, extremely slow, क्या कह सकते हैं हम इसको, extremely slow, very slow reaction, very slow reaction, ठीक है। तीसरा भी देखते हैं अभी, बताते हैं अभी। तो पहले चलिए हम देखते हैं वेरी फास्ट रिएक्शन को। अब ये क्या चीजें हैं बच्चों, याद रखना हमेशा, वेरी फास्ट रिएक्शन जो है, बहुत ज्यादा फास्ट रिएक्शन है, वो बेसिकली होती है आयनिक रिएक्शन। कौन सी होती है?
आयनिक रिएक्शन मतलब आयनिक रिएक्शन ऐसी रिएक्शन जो किसके बेस, किसमें हो, आयंस के बीच में हो, मतलब उसमें आयंस पार्टिसिपेट कर रहे हो रिएक्शन में। जैसे कि आप, आप कोई एसिड बेस ले लीजिए, जैसे आप NaOH और HCl का रिएक्शन ले लीजिए, ठीक है, लाइक NaOH plus HCl क्या बन जाएगा बताइए, NaCl H2O। क्या है ये? एक एसिड बेस रिएक्शन है जो प्योर आयन के बीच में होती है, है ना। एक और होती है जैसे AgNO3, ठीक है, और NaCl ले लीजिए आप, ये भी देखो आप क्या है, आयंस के बीच में हो रही है, ठीक है। NaCl भी क्या है, एक सॉल्ट है, आपको पता है, ये ऐसे कुछ होगा, ठीक है, और ये भी ऐसे कुछ होगा, इनके बीच में रिएक्शन करवाइए। तो बच्चों ये रिएक्शन भी वेरी फास्ट रिएक्शन है, मींस इतना स्पीड से ये रिएक्शन हो जाएगी कि आपको पता ही नहीं चलेगा, आप उसके रेट को डिटरमाइन ही नहीं कर पाओगे, माइक्रो सेकंड्स में हो जाएगी। कितने में होगी? माइक्रो सेकंड्स में। क्या बनेगा बताइए इसमें? AgCl बन जाएगा, इसका वाइट पीपीटी बन जाएगा, प्रेसिपिटेट आपको दिखेगा, और प्लस क्या बचा, NaNO3 बचा, ठीक है। तो इसकी जो लाइफ टाइम है वो इतना शॉर्ट है, जैसे micro second, ten to the power minus six second, इतने जल्दी ये रिएक्शन क्या हो जाएगी, कंप्लीट हो जाएगी। आपको समझने का, देखने का मौका ही नहीं मिलेगा ये रिएक्शन कब हो गई, है ना। अब जब आपको समझने का टाइम ही नहीं मिला तो ऑब्वियस सी बात है आप इसके rate of reaction को पढ़ पाना आपके लिए बहुत मुश्किल है, ठीक है, समझ में आया। इसके अलावा एक रिएक्शन मैं और बताता हूं आपको, जैसे क्या, अच्छा आपने बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, जैसे आपने कभी देखा है आजकल जो गाड़ियां आती हैं, कार वगैरह जो आती हैं, जो बड़े व्हीकल्स हैं, मतलब फोर व्हीलर्स या और बड़ी गाड़ियां, ट्रक वगैरह में भी आने लगा आजकल, एक सेफ्टी फीचर होता है, इसे बोलते हैं एयरबैग्स, है ना। तो एयरबैग्स में देखा आपने वो क्या माइक्रो सेकंड के अंदर वो क्या हो जाते हैं, एकदम खुल जाते हैं। कैसे खुलते हैं? जैसे सपोज दो व्हीकल है और वो आपस में टकराए या किसी भी चीज से कोई व्हीकल टकराए, एक पर्टिकुलर स्पीड होती है 65 टू 80 के अप्रॉक्स, है ना। तो उस उतने इससे ऊपर कोई स्पीड में अगर वो टकराते हैं आपस में तो क्या होता है उसमें within a second, micro second के अंदर क्या होता है, एयरबैग्स खुल जाते हैं, है ना। तो उसके अंदर भी एक ऐसी रिएक्शन होती है, उसमें एक्चुअली में क्या होता है, हमारे कुछ केमिकल रिएक्शन होती है कि स्पार्क होता है उसके अंदर, ठीक है। क्या होता है, जैसे मैं आपको दिखाता हूं, twice of N A N three, ठीक है, इसका नाम है बच्चों सोडियम एजाइड। क्या नाम है इसका? Sodium azide. This is azide ion ना, इसको जानते हैं आप लोग, N three negative, this is azide ion, ठीक है। सोडियम के साथ सॉल्ट बना हुआ है इसका, तो इसको बोलते हैं सोडियम एजाइड। और ये क्या होता है, एकदम स्पार्क होता है, जब वो आपस में टकरा टकराते हैं तो उसकी मैकेनिज्म कुछ ऐसी बनाई गई है कि उसके अंदर क्या होता है, स्पार्क होता है उसके टकराने से, और क्या होता है माइक्रोसेकंड के अंदर क्या होता है, रिएक्शन हो जाती है, और क्या बन जाता है, ट्वाइस ऑफ Na बन जाता है, और प्लस थ्राइस ऑफ N2 बन जाता है। This is N2 gas. समझ में आया? तो देखिए नाइट्रोजन गैस निकलती है इतना स्पीड से, और यही नाइट्रोजन गैस क्या होती है, क्या हो जाती है, भर जाती है किसके अंदर, और बलून्स के अंदर, एयरबैग जिसे बोलते हो, ठीक है। तो ये काम इतना माइक्रोसेकंड, माइक्रोसेकंड क्या, ये एक्चुअली में इसको होने में लगते हैं क्या, मिलियन, इसमें होने में लगता है टेन मिली सेकेंड्स, not millions, क्या लगते हैं, टेन मिली सेकेंड के अंदर ये काम हो जाता है। एग्जैक्टली बताऊं तो टेन मिली सेकेंड, ठीक है। तो इतना देखो कितना कम टाइम लगा है ना। तो उस टक्कर का, उस कोलिजन का इंपैक्ट जैसे ही होगा गाड़ी पे, वैसे ही क्या हो जाएंगे, आपके एयरबैग्स खुल जाएंगे, जिससे कि क्या होगी, एयरबैग्स में नाइट्रोजन गैस भर जाएगी और आपको थोड़ा सर्वर टकराने से ऐसे बच जाएगा। समझ में आई बात नहीं आई? तो ये देखा आपने क्या है, ये वेरी फास्ट रिएक्शंस है, है ना। इतनी फास्ट होती है रिएक्शन कि आपको इनकी स्पीड को पढ़ने का टाइम नहीं मिलता है, आपको पता ही नहीं चलेगा ये रिएक्शन कब हो गई है। तो बहुत ही फास्ट ये रिएक्शंस होती हैं बच्चों। क्लियर है? ओके, चलिए अब हम देखते हैं बच्चों कौन सी वेरी स्लो रिएक्शंस। अब इसमें क्या है भाई, ठीक है, इसको हटा देते हैं, ये छोड़ो। तो वेरी स्लो रिएक्शंस वो रिएक्शंस होती हैं बच्चों जो होने में बहुत सारे दिन दिन, दस दस बीस बीस दिन, या कुछ तो ऐसी होती हैं साल, कुछ हो सकती हैं जो सदियां लगा दें, मतलब हंड्रेड ईयर्स लगा दें। तो ऐसी रिएक्शंस होती हैं, वो इतनी स्लो होती हैं कि आप उनको पढ़ ही नहीं पाओगे। उनका rate of reaction निकालना बहुत टफ है क्योंकि वो बहुत ही स्लो है, एक्सट्रीमली स्लो रिएक्शंस हैं, है ना। तो जैसे इसका बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है, आपको पता है रस्टिंग। क्या होती है? रस्टिंग ऑफ आयरन। क्या मतलब है इस बात का? आपने देखा, let us suppose मेरे हाथ में जो मार्कर पेन है, ये क्या है, एक पीस ऑफ मेटल है, पीस ऑफ आयरन है। Let us suppose आपने देखा ना सरिया वगैरह होती है, ऐसा समझ लीजिए, ठीक है। आपने ये करना है, इसको ऐसे एक मिट्टी में इसको थोड़ा सा गहराई एक दो फीट नीचे मिट्टी में से दफन कर देना है, दफना देना है। तो आप क्या देखोगे कुछ टाइम बाद वैसे आप बाहर रखोगे तब भी आपको दिखाई पड़ेगा कि इसमें ऊपर से क्या होगी, ऑक्साइड की लेयर चढ़ना शुरू हो जाती है, ठीक है। उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, रस्टिंग ऑफ आयरन। तो अगर मैं कह रहा हूं मिट्टी में इसको दबा दिया सपोज मैंने या कुछ ऐसा, तो इस पूरी मेटल की रॉड को खत्म होने में कितना साल, साल लग जाएंगे बताइए, कितना टाइम लगेगा आपके हिसाब से? ऑफ कोर्स क्योंकि जो हमारे घर में जो चीजें होती है मेटल की, उसको धीरे धीरे खत्म होने में ही हमने देखा बीस तीस पचास साल तक लग जाते हैं, है ना, पूरा कंप्लीट खत्म होने में। तो वैसे ये तो इसका तो इसका मतलब ये रिएक्शन, इसका रेट बहुत ही स्लो है, कुछ ज्यादा ही स्लो है। तो ये क्या है, रस्टिंग ऑफ आयरन भी किसका वेरी स्लो रिएक्शन का एग्जाम्पल है, ठीक है, समझ में आया। और alcohols, fermentation of alcohol, alcohols होता है ना, ठीक है, ड्रिंकेबल अल्कोहल जो बनाते हैं एथेनॉल, उसके लिए फर्मेंटेशन प्रोसेस लगाई जाती है। उस रिएक्शन को होने में दस बारह पंद्रह बीस दिन तक लग जाते हैं, ठीक है, फर्मेंटेशन ऑफ अल्कोहल।
Fermentation of alcohols. Yes, क्या होता है फर्मेंटेशन ऑफ अल्कोहल जानते हो ना, किससे बनता है बताइए? यस, नहीं पता? केन शुगर से, ठीक है। तो ये दो रिएक्शंस कैसी हैं? वेरी स्लो रिएक्शंस हैं। इनके रेट ऑफ, इनके रेट को पढ़ पाना भी क्या है, ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है, क्योंकि बहुत ज्यादा स्लो है, इतनी ज्यादा स्लो है कि आप इसका हमारे किसी काम का नहीं है, क्योंकि ठीक है। अब हमारे पास तीसरे टाइप की जो रिएक्शन है वो बच्चों हमारे काम की है। अभी तक आपको मैंने बताया वेरी फास्ट रिएक्शन और वेरी स्लो रिएक्शन। अब हम पढ़ते हैं क्या है अपने काम की रिएक्शंस, जो कि हैं कौन सी, मॉडरेट रिएक्शन, ठीक है, या मॉडरेटली स्लो रिएक्शन आप उसको बोल सकते हो, ठीक है, moderately slow reaction. Yes, moderately slow का मतलब होता है कि ऐसा टाइम जिसको हम इजीली पढ़ सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, उस टाइप की रिएक्शंस होती हैं, ठीक है। तो इसके लिए आपको एक दो लाइनें लिखनी है तो आप लिख लीजिए, मैं आपको बोल देता हूं या मैं लिख के दिखाऊं। लिखिए, देखिए, तो मॉडरेटली स्लो रिएक्शंस कौन सी है बच्चों? These reaction proceed at moderate speed, मतलब एक मीडियम स्पीड में प्रोसीड करते हैं, ना ही ज्यादा फास्ट होती है और ना ही ज्यादा स्लो होती हैं, ठीक है। Which can be easily measured, हम आप इस, हम इसको जो है कुछ प्रैक्टिकल मेथड्स हैं इसके थ्रू हम इसको मेजर कर सकते हैं, मतलब, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं ये कौन सी रिएक्शंस हैं, ठीक है, कौन सी ऐसी रिएक्शंस हैं जो हम इस कैटेगरी में रखने वाले हैं। जैसे इन्वर्जन ऑफ केन शुगर, पहला रिएक्शन है बच्चों के साथ हमारा इन्वर्जन ऑफ केन शुगर, ठीक है। क्या है केन शुगर? आप जानते हो C twelve H twenty two O eleven, ये हमारा केन शुगर है, मतलब शुगर जिसे आप बोलते हो चीनी, ठीक है। आप इसका हाइड्रोलिसिस करवाएं बच्चों, क्या करा देंगे हम इसका हाइड्रोलिसिस, एसिडिक मीडियम में हो जाएगा। तो क्या होगा बताइए, क्या बनेगा? आपने बहुत पहले से रिएक्शन पढ़ रखी है, C six H twelve O six, C six H twelve O six, ठीक है। क्या क्या बनते हैं बताइए, क्या है आपका केन शुगर है, ठीक है, इसको सुक्रोज बोलते हैं, और हमारा जो प्रोडक्ट है वो क्या बनते हैं, ग्लूकोज और फ्रक्टोज। क्या बनता है? ग्लूकोज और फ्रक्टोज। तो ये रिएक्शन है, ये एक मॉडरेट टाइप की रिएक्शन है, इसको हम लोग अपने सिलेबस में पढ़ेंगे, आप देखेंगे अभी हम इसका रिएक्शन का यूज भी करेंगे काफी बार, है ना। तो ये भी काफी अच्छी रिएक्शन है। इन, और जैसे हम देख सकते हैं फॉर्मेशन ऑफ अमोनिया देख सकते हैं, like N two plus three H two और क्या बन जाएगा, ट्वाइस ऑफ NH3। ठीक है, इसमें बाकी कैटलिस्ट की जरूरत नहीं है, मैं अभी जस्ट हम रिएक्शन का टाइप पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो ये भी एक ऐसी रिएक्शन है जिससे क्या करेंगे आप, जिसको हम स्टडी कर सकते हैं, क्योंकि इसका भी रेट क्या होता है, एक मॉडरेट रिएक्शन होती है, मॉडरेटली इसका रेट होता है, तो हम इसको भी स्टडी कर सकते हैं। ठीक है, अब ऐसी बहुत सारी रिएक्शंस हैं जिसको हम पढ़ेंगे। जो ज्यादातर रिएक्शन आप देखेंगे, जो जो रिएक्शन हम पढ़ रहे हैं इस सिलेबस में, इस चैप्टर में, it means वो इस ही कैटेगरी की रिएक्शन है। ठीक है, तो आपको अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप पढ़ते पढ़ते ही समझ जाएंगे कौन कौन सी रिएक्शन है। क्लियर हुआ? तो देखा आपने, हमने क्या करा, Chemical kinetics में हमने क्या क्या पढ़ना है बताइए बच्चों। हमें Chemical kinetics में पढ़ना है बेसिकली किसी रिएक्शन की स्पीड को, ठीक है, उसकी वेलोसिटी को या उसके रेट को हम लोग यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो इसके लिए हमने रिएक्शंस को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक वेरी स्लो रिएक्शंस, एक मॉडरेट रिएक्शंस और एक very fast reaction. Fast reaction means instantaneous reaction, जो पलक झपकते ही खत्म हो जाए, आपको पता भी ना चले कि इतना जल्दी रिएक्शन कंप्लीट हो गई, है ना। तो उनको पढ़ना बहुत टफ है क्योंकि वो इतनी फास्ट होती है कि हम उसको स्टडी नहीं कर सकते, उसके रेट को हम मेजर नहीं कर पाते। ठीक है, दूसरी हमारी कौन सी होती है, वेरी स्लो रिएक्शन, वो इतनी स्लो होती है, एक्सट्रीमली स्लो होती है कि उनको हम खत्म ही नहीं कर पाते, हम देख ही नहीं पाते अपना इतना कि हम कब वो पूरा कंप्लीट होगी रिएक्शन। हो सकता है हमारी एज लाइफ जो है टोटल इससे भी ज्यादा वो टाइम ले ले कंप्लीट होने में। यस, तो वो भी हमारे किसी काम की नहीं है। Then third one is कौन सी, moderate reaction, moderately slow reaction जो हमारे काम की है और इस चैप्टर में हमें इन्हीं को पढ़ना है। It is clear? Yes, okay, ठीक है। तो चलिए अब हम बच्चों इस लेक्चर को यहीं पर खत्म करते हैं, ज्यादा लंबा हमें नहीं करना है, जस्ट Introduction था। अभी नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, rate of reaction को डिस्कस करने वाले हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, वहीं से आपका एग्जाम में क्वेश्चन भी आएंगे। ठीक है, ये वाला आपसे नहीं पूछने वाला है, ये जस्ट आपको बेसिक नॉलेज के लिए मैंने बताया।